हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टॉल उफ यू हैस्यो साइंस अंध्स टीचर नैंसी सो हमने पिछले वीडियो में मैटल्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज डिसकस कर ले थी उसके बाद हमने आज केमिकल प्रॉपर्टीज डिसकस करनी है इससे बहले हम यह पढ़ते हैं मैटल्स सोडियम और प्रॉपर्टीज पढ़ी थी मैटल्स की वह क्या थे हाड थे मजबूत होते थे लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केस है जैसे कि सोडियम और मैगनिश्य सोडियम और प्रॉपर्टीज की द्वारा कट कर सकते हैं मर्करी इस ऑनली मैटल विच इस फाउंड इन लिक केस है जो की लिक्विड होता है रूम टाप्रेचर पे दीजा एक्सेप्शन तो यह मोस्ट इमसी को में इसका क्वेशन आ सकता है इसकी बाद मारी कैमिकल प्रॉपर्टीज आती हैं फॉस्ट लियम पढ़ते हैं रियक्शन विद ऑक्सेजन के साथ कैसे रियक्ट करते हैं हम सबने पढ़ा है बच्पन से हम पढ़ते हैं कि वह बीठ ऑक्सेजन यहां और प्रशिजन केसे लेते हैं नियुक्त करते हैं यह फैमिलर भी फिनॉमिन आफ रस्टिंग ऑफ आइरन रस्टिंग आइरन होते हैं जो हमारी जो आइरन के फिंग्स होती हैं उनके पर जंग लग जाता है ब्राउनिश मेटीरियल आ जाता है रिकॉल दा रियक्षिन बाइविच रस्ट इस फॉर्म अब हम रियक्षिन को रिकॉल करते हैं एक और हमने सेवन्थ क्लास में एक्टिविटी पड़ी थी जिसमें हम visada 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 vis और हुआ पर मॉइस्ट्र भी होता है तो उसको हमने ले लिया एच्टू वॉटर अब इसका प्रोड़क्ट क्या बनेगा एफी टू ओ ट्री डॉट एक्स एच्टू तो यह है रस्टिंग का फॉर्मूला इसके बच जब मैंगनेशियम रीबन को बान करते हैं उक्सिजन के स फाइन इसके बाद हमारा वेन और कॉपर वैसल इस एक्सपोज तो मॉइस्ट एर फोर लॉंग इटक्वार जब कॉपर वैसल को भी आपन रखते हैं एयर में उसके पर बीना पेंट किये तो उसमें भी क्या आते है ग्रीन कलर की कॉटिंग अपियर होने लगती है जैसे कि होते हैं ब्रावनी शपीर आंसाथी यह एंग अब क्रेण मिटीरियल इसे में टी है और कॉपर आप्साइड हाइड्रोकसाइड अब जो ग्रीन कॉटिंग आती है वह क्या होता है को पर हाइड्रोकसाइड आता है और कार्बोनेट होता है था फॉवल्विंस दर एक्शन हम हमें क्या प्रडक्ट्स दे दिए कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट यह भी एक्षन है ना रिकॉल डे अक्टिविटी ऑफ बर्निंग मैंगनेशियुम रिबन इस डिजॉवल्ड इन वाटर एंट एस एक बेसिक नेचर अब जो वह मैंगनेशियुम को बर् क्या सैंकिएंडिकेटर की मदद से इंडिकेटर होते हैं जो किसी मैं व affir Pardon लाते हैं तो वह ब्लू कलर को रैड में चेंज करतेगा और अगर बेसिक मैटेरल है तो रचर को ब्लू में चेंज कर देगा अब लिटमस पेपर को ईसक्ष तरुब जैसी मिन उसके भी डाला तो रैड कलर किसमें चैंज हो गया ब्लू में म सब्सक्राइचा बाइस करता करता है यह बेसिक लिया था METAL होते हैं आये ohlaim इंपारे ढाइन है let let us now observe the reaction of non-metals with oxygen activity 4.4 take a small amount of powdered sulfur in a deflagrating spoon and heat it अब हमने थोड़ा सा sulfur लेना है spoon में किस तरह का spoon होगा इस तरह का spoon होगा जिसमें हमने sulfur लिया है if this spoon is not available you may take a metallic cap हम एक metal की cap भी ले सकते हैं जैसे हमारी quartering super भी होती है and wrap a metallic wire around it और उसके आसपस हमें एक metal wire ले लेते हैं जिससे हम उसको पकड़ सकें fine as soon as sulfur starts burning जैसी वो sulfur burn करेंगे introduce the spoon into a gas jar और उसको हमें gas jar में डाल देते हैं जलाने के बाद या फिर हम tumbler भी ले सकते हैं cover the tumbler with the lid to ensure that the gas produce doesn't escape अब हम इस टंबलर को एक lid यानि ढखकन से ढख देते हैं ताकि जो भी अंदर जलने के current gas produce हो रही हो गैस बहार ना जाए remove the spoon after sometime थोड़ी दिन देर बाद जब वो सारी जाती है अंदर तो spoon को बाहर निकाल लो add a small quantity of water into the tumbler अब इसी गैस formation वाली जगा पर थोड़ा सा water हम आड़ करेंगे पानी एड़ करेंगे और कुक्क्ली रिप्लेस लिट और उसके बाद धकन को प्लेस कर देंगे शेक टंबलर वेल उस टंबलर को हमने अच्छे जहीं लाना है चेक दो the product formed in the reaction of sulfur and oxygen is sulfur dioxide अब हमने जो गैस जो हमारी प्रडियूस होती है तंबलर के अंदर हमने देखा थे गैस प्रडियूस हो रही थी बर्निंग के कारण तो कौन सी गैस प्रडियूस होई थी sulfur dioxide because देखो sulfur हमने लिया था जब हम जलाते हैं जलाने के लिए कौन सी जरूरी होती है oxygen यानि कि sulfur किसके साथ रियक्ट हुआ देखो पहले हमने sulfur लिया था sulfur किसके साथ रियक्ट हुआ था जलाने के बाद oxygen के साथ तो हमारी कौन सी गैस प्रोडियूस होगी थी sulfur dioxide अब उस sulfur dioxide गैस के अंदर हमने क्या एड़ किया था water हमें याद है तो उसके बाद हमें क्या मिल जएगा sulfurous acid the reaction can be as follows हमने sulfur dioxide water के साथ एड़ किया और हमें क्या मिल गया sulfurous acid that is H2SO3 अब हमने जब लिटमस पेपर उसमें ट्राइप किया तो उसने ब्लू को रेड़ में चेंज कर दिया अब ब्लू को रेड़ में कौन चेंज करता है देखो हमने क्या पढ़ा था acid क्या करते हैं ब्लू को रेड़ में चेंज और बेस क्या करते हैं रेड़ को ब्लू में चेंज अब हमने देखा है कि लिटमस पेपर ने ब्लू को रेड़ में चेंज किया यानि कि हमारा जो solution है वो क्या है एसीडिक है यानि कि oxides of non-metals are acidic in nature हमने लिया क्या था sulfur और sulfur क्या होता है non-metals और जब हमने उससे लिटमस पेपर पर चेक किया तो उसने क्या नेचर शो किया इसेडिक यानि कि detta्ष नेचर इसेडिक यानि कि मारे नॉन मेटल कौन से लिए 23 गरते हैं ऐसिदिक नेचर तरफनेकर इसके बाद हम पढ़ेंगे इंग परतव दिट वॉटर में नेक्षह करते हैं थी ex